नमस्कार, leadindia के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस टॉपिक में मैं आपको बताऊंगा कि court marriage करने के लिए क्या Notice जो घर पे जाता है, पहले कैसे Notice जाता था, अब नए कानूनों की वजह से क्या Notice घर पे जाना बंद हो गया है, क्या है, क्योंकि बहुत र्यूमर्स हैं और कई दर्शक हैं जो इसके बारे में सवाल पूछ रहे हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि court marriage जब कभी भी करना होता है तो उसके प्रोसेस के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है। Notice कब जाता है इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है। कई लोग कहते हैं कि अगर आप स्पेशल मैरिज एक्ट में शादी करते हैं तो उसको court marriage बोलते हैं, क्योंकि आपने कोर्ट में जाकर के शादी कर लिया। कई लोग ऐसा कहते हैं कि अगर आपने love marriage किया, अपनी मर्जी से शादी किया है और उसको कोर्ट में जाकर के आपने रजिस्टर्ड करा लिया है तो उसको भी court marriage कहते हैं। तो court marriage कोई ऐसा डिसाइड, मतलब ऐसा कोई वर्ड नहीं है जो किसी के कानून की किताब में लिखा होगा कि इस प्रोसेस से करेंगे तभी ये court marriage कहलाएगा। लेकिन मैं आपको बताऊं कि नॉर्मली क्या होता है कि जब से स्पेशल मैरिज एक्ट लागू हुआ है तो जब कभी भी दो रिलीजन के लोग आपस में शादी करते हैं तो फिर उसमें Notice जाने का प्रोविज़न होता है। अब Notice जाने का प्रोविज़न कैसे होता है इसको भी लेकर बहुत कंफ्यूजन है। अगर आप स्पेशल मैरिज एक्ट के सेक्शन की बात करें तो स्पेशल मैरिज एक्ट में साफ-साफ लिखा गया है कि जब कभी भी कोई कपल स्पेशल मैरिज एक्ट के थ्रू court marriage करने के लिए आएंगे और स्पेशल मैरिज एक्ट में अपने मैरिज को विदाउट एनी रिचुअल परफॉर्म कराए अपने मैरिज सोलमलाइज करना चाहेंगे, तो ऐसे सिचुएशन में सबसे पहला काम एसडीएम साहब का ये होगा, या जो भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होगी जो मैरिज को परफॉर्म कराएगी, उनका सबसे पहला काम ये होगा कि जब उनको एप्लीकेशन मिल जाएगा इंटेंडेड मैरिज का, उसके बाद से वो एक Notice प्रोमिनेंट जगह पे, अपने ऑफिस के प्रोमिनेंट जगह पे Notice डिस्प्ले करेंगे, जिसमें बताएंगे कि ये ब्राइड और ग्रूम है जो शादी करना चाहते हैं। वो इसलिए करेंगे ताकि किसी भी व्यक्ति को अगर इस शादी से ऐतराज हो, जैसे वो पहले से मैरिड हो या पहले से जो है वो किसी ऐसे रिलेशनशिप में है जिसमें वो शादी हो ही नहीं सकती, अगर इस तरह का कोई सिचुएशन है तो कोई भी व्यक्ति उस ऑफिस में जाकर के इस शादी पे ऑब्जेक्शन कर सकता है। अब ये कानून है और यही नियम है, इसी का पालन होना चाहिए। बाद में क्या किया गया कि इसको ऐड ऑन कर दिया गया कि भाई हम आपका वेरिफिकेशन कराएंगे, आपके रेजिडेंस प्रूफ का भी वेरिफिकेशन कराएंगे और आपके घर पे आपके पेरेंट्स को भी Notice भेजेंगे। हकीकत ये कि कानून में ऐसा नहीं लिखा गया है, लेकिन एसडीएम साहब कई बार क्या करते हैं या जो भी अधिकारी कॉम्पिटेंट अधिकारी है वो कई बार क्या करते हैं कि इसको वास्तव में करने लगते हैं और वास्तव में जो ब्राइड और ग्रूम का जो एड्रेस प्रूफ होता है उसके पास उस जगह पे जो है पुलिस के थ्रू Notice भेज दिया जाता है और Notice भेज करके वेरीफाई कराने की कोशिश की जाती है, जबकि ये कानून में नहीं है।
यही वजह है कि जब कभी भी स्पेशल मैरिज एक्ट के थ्रू आप शादी करते हो तो फिर कई जगह पे Notice जाता है और कई जगह पे Notice नहीं जाता है। केवल प्रोविजन इतना है कि Notice बोर्ड पे एसडीएम साहब अपने ऑफिस में डिस्प्ले करेंगे कि ये कपल है जिनकी शादी होनी है, और वो Notice बोर्ड पे भी तब तक रहेगा जो 30 दिन का टाइम फ्रेम है, उसी टाइम फ्रेम में रहेगा। अब क्या हुआ कि चूंकि ये आ, कानून है, कई जगह से इसको स्क्रैप भी किया गया है कि अगर एसडीएम साहब भेज रहे थे Notice जो घर के वेरिफिकेशन के लिए जा रहा था, उसको बंद किया गया है, नहीं किया जाता है। हालांकि दूसरी तरफ ये होने लगा कि नोटिसेस को अब ऑनलाइन डिस्प्ले किया जाता है जो गवर्नमेंट की वेबसाइट पे, जैसे महाराष्ट्र वगैरह में करेंगे तो गवर्नमेंट की वेबसाइट पे डिस्प्ले कर दिया जाता है, जहां से कोई भी व्यक्ति एक्सेस कर सकता है और देख सकता है कि इस टाइम पे कौन-कौन से व्यक्ति हैं जिन्होंने स्पेशल मैरिज एक्ट के अंदर मैरिज करने के लिए एप्लीकेशन दिया हुआ है और उनकी शादी कब सोलमलाइज्ड होने वाली है। तो अगर आपको स्पेशल मैरिज एक्ट में शादी करनी है, और तभी आपको करना चाहिए जब आप दो रिलीजन के हों, अलग-अलग धर्म के व्यक्ति हों, तो ही आपको करना चाहिए, किसी एक्सपर्ट से सलाह लेकर के करना चाहिए। लेकिन अगर आप इंडिया में कहीं के भी रहने वाले हैं और आप सेम रिलीजन में हैं, कास्ट आपका भले ही अलग-अलग क्यों ना हो, और अब आप अगर शादी करना चाहते हैं तो Notice से बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब आप जो है बड़े ही आराम से अपने मैरिज को अपने धर्म के रिचुअल के हिसाब से परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे अगर हिंदू हैं तो हिंदू के हिसाब से परफॉर्म कर सकते हैं, मुस्लिम है तो मुस्लिम धर्म के हिसाब से निकाह कर सकते हैं, क्रिश्चियन है तो फादर या चर्च में जाके प्रीस्ट के द्वारा मैरिज को परफॉर्म कर सकते हैं और उसके बाद से मैरिज को रजिस्टर्ड करा सकते हैं। अब आपके मन में एक और सवाल होगा कि क्या इसमें कोई Notice तो नहीं जाएगा? तो इस प्रोसेस के अंतर्गत कोई Notice नहीं जाएगा, बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं, इस प्रोसेस में कोई भी Notice नहीं जाता है। अब एक और प्रश्न आपके दिमाग में होगा कि ठीक है ये हो तो जाएगा, लेकिन करूँ कहाँ, कहाँ पे कर सकता हूँ इस चीज़ को? तो अगर आप दिल्ली में करना चाहते हैं दिल्ली में कर सकते हैं, ऑल इंडिया के कहीं के भी रहने वाले व्यक्ति हैं दिल्ली में आके मैरिज परफॉर्म कर सकते हैं। अगर आप गाजियाबाद से करना चाहते हैं वन डे में गाजियाबाद से कर सकते हैं, आप मुंबई से कर सकते हैं, आप अहमदाबाद से कर सकते हैं, जयपुर से कर सकते हैं, उदयपुर से कर सकते हैं, देहरादून से कर सकते हैं, लखनऊ से आप कर सकते हैं, इसके अलावा आप भोपाल से कर सकते हैं, बेंगलोर से कर सकते हैं, हैदराबाद से कर सकते हैं। जितने प्लेसेस मैंने आपको बताए हैं leadindia के माध्यम से, इन सभी प्लेसेस पे आप मैरिजेस परफॉर्म कर सकते हैं। इसके अलावा भी कुछ प्लेसेस हैं जहां पे आप कर सकते हैं। तो इम्पॉर्टेंट क्या है कि जब कभी भी आपको मैरिज करना है, चाहे love marriage करना हो या स्पेशल मैरिज एक्ट में आपको शादी करनी हो या फिर आपको मैरिज रजिस्टर्ड कराना हो, तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि पहले आपको प्रॉपर एडवाइस लेना चाहिए। आपको ये बात समझनी चाहिए कि आपको अगर किसी और लोकेशन पे मैरिज करना है तो आप कैसे कर सकते हो। थोड़ा भी कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज है तो एडवाइस ले लीजिए और एडवाइस लेने के बाद से आप मैरिज को, मैरिज की बुकिंग करा लीजिए और मैरिज को फिर आप सोलमलाइज कर सकते हैं, परफॉर्म कर सकते हैं।
अगर inter caste, inter religion, inter caste में तो खैर कोई दिक्कत नहीं, इंटर रिलीजन मैरिज है तो पक्का आपको लीगल एडवाइस ले लेना चाहिए। अगर आप दिल्ली गाजियाबाद के अलावा कहीं और करना चाहते हैं, दिल्ली गाजियाबाद और मुंबई के अलावा कहीं और करना चाहते हैं, तब भी आपको ले लेना चाहिए लीगल एडवाइस। अगर डायरेक्टली आपको हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनके थ्रू समझ जा रहे हैं तो इससे अच्छी बात कुछ हो नहीं सकती है, और उनके माध्यम से भी आप बुकिंग करा करके और फिर मैरिज को परफॉर्म करा सकते हैं। और इसके लिए अगर आपको इंक्वायरी करनी है तो double eight double zero triple four triple five पर सुबह नौ बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक कॉल कर सकते हैं, इंक्वायरी कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.